Hello everyone, welcome back to Oliveboard और मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए इंटरिम बजट, जिसका आप लोगों को इंतजार था। बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव है, जो highlights हैं और जो स्कीम्स हैं उनकी डेट भी मैंने मेंशन कर दी है। अगर आपने इस पूरे डॉक्यूमेंट को लास्ट तक देख लिया तो आपका कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है आपके एसएससी एग्जाम में, रेलवे एग्जाम में, इनफैक्ट अपकमिंग जो बैंकिंग एग्जाम्स भी हैं उनमें भी। तो यहाँ पर आज हम इंटरिम बजट की highlights को कवर करने वाले हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे वाई interim budget, budget kya hota hai उस पर हम डिस्कशन करेंगे और सीधे हम बात करेंगे अपनी highlights पे। तो हर एक सेक्टर में निर्मला सीतारमन जी के द्वारा बात की गई है, कोई न्यू स्कीम को अनाउंस नहीं किया गया है, ना ही किसी नई स्कीम्स के बारे में यहाँ पे डिस्कशन हुआ है। बेसिकली पुरानी स्कीम्स का ही डेटा इन्होंने बताया है कि हमारी गवर्नमेंट ने लास्ट टेन इयर्स में क्या-क्या काम किया है, कौन सी स्कीम रन हो रही है, बेनिफिशरीज क्या रहे हैं, वो सारी बातें यहाँ पर डिस्कस की हैं। क्योंकि आपको भी पता है दो महीने बाद हमारे देश में इलेक्शन है, तो जो रिमेनिंग टू मंथ्स हैं, अभी जो प्रेजेंट की गवर्नमेंट है उनके पास रूल करने के लिए अभी दो महीने का समय है, तो उन दो महीने में किस तरीके से इकोनॉमी को रन करना है वो बातें कही गई हैं। फिर जो नई गवर्नमेंट बनती है, नया पोर्टफोलियो सिस्टम बनता है, नया कैबिनेट आता है, उसके बाद फाइनली आप देखेंगे कि जून जुलाई में नया बजट पेश किया जाएगा। तो फिर नए बजट में डिटेल में डिस्कशन होगा। यहाँ पर कोई भी, अ, नई स्कीम्स के बारे में डिस्कशन नहीं हुआ है। ठीक है, पहली चीज, इंटरिम बजट केवल इसलिए लाया गया है क्योंकि अभी सरकार के पास दो से ढाई महीने का समय है अपनी सरकार को चलाने के लिए, उसके बाद हमारे देश में इलेक्शन होंगे, इसलिए इंटरिम बजट आया है। budget kya hota hai? तो हमारे घर में भी हम बजट तैयार करते हैं, जब हमारी सैलरी आती है, हमें ये रेंट देना है, यहाँ पर इतना इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा आएगा, इतना हमारा, अ, खाने पीने में खर्चा आएगा, तो हम बेसिकली क्या करते हैं, हमारे पास जो इनकम आई है वो और जो हम खर्चा करने वाले हैं वो, उसका एक हिसाब किताब हम रखते हैं, उसे ही बजट कहते हैं। वैसे ही सरकार भी करती है कि सरकार को कहाँ से रेवेन्यू रिसीव होगा और सरकार कहाँ पर खर्चा करेगी, उसको ही हम क्या कहते हैं, बजट के नाम से जानते हैं। तो बजट क्या है? गवर्नमेंट का एक अनाउंसमेंट है कि गवर्नमेंट का रेवेन्यू और गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस फ्यूचर पीरियड में क्या रहेंगे, इसके बारे में अपकमिंग फाइनेंशियल ईयर के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए सरकार बजट पेश करती है। ठीक है, सरकार के बजट और हमारे बजट में एक छोटा सा अंतर होता है। पहले हमारी सैलरी आती है, उसके आधार पे हम खर्चा करते हैं, तो हमारे घाटे होने के चांसेस बहुत कम है। बहुत ही कोई मेजर क्राइसिस आ गया तो ही हमें घाटा होगा, लेकिन सरकार का ऐसा नहीं होता। सरकार पहले अनाउंस कर देती है कि आने वाले समय में हमारे हो सकता है हमारे पास इतना इनकम आएगा और हम इतना खर्चा करेंगे। तो ऐसे केस में क्या होता है, सरकार को घाटा लग जाता है, जिसको हम फिस्कल डिफिसिट या राजकोषीय घाटा कहते हैं। मतलब सरकार की इनकम कम है और एक्सपेंडिचर ज्यादा है। तो सरकार मतलब इसका क्या मतलब हुआ कि हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं और एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, इसको हम करेंट अकाउंट डेफिसिट बोलते हैं, या फिर आप इसको फिजिकल डेफिसिट नॉर्मल टर्म समझ लीजिए, सरकार का खर्चा कि आपका रेवेन्यू कम आया और एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो गया। तो फिजिकल डेफिसिट कितना रहने वाला है वो भी इस बजट में बताया गया है, वो सारी बातों का भी हमें डिस्कस करना है। तो गवर्नमेंट बजट में बेसिकली समराइज करती है कि प्रीवियस फिस्कल ईयर में उसने कहाँ पे खर्चा किया, कहाँ से कितना इनकम हुआ था, आने वाले फिस्कल ईयर में सरकार कितना खर्चा करेगी और कहाँ से कितना रेवेन्यू आएगा। हमारे देश में जो फिस्कल ईयर है वो फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, अगर बात करेंगे हमारे देश के पहले बजट के बारे में, देश आजाद होने से पहले, सो प्री इंडिपेंडेंट इंडिया में हमारा जो फर्स्ट बजट आया था वो 1860 में आया था, जिसको लेकर आए थे जेम्स विल्सन। ठीक है, और अगर हम बात करें इंडिपेंडेंट इंडिया, स्वतंत्र भारत की बात करते हैं, तो पहला बजट आया था 1947 में, जिसको पेश किया था आर के षटमुखम शेट्टी ने। क्लियर? ठीक है, तो बजट की प्रिपरेशन कौन करता है? तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर काम करता है, ये बजट को प्रिपेयर करता है। बजट के दो पार्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, एक रेवेन्यू बजट और एक कैपिटल बजट। रेवेन्यू बजट का क्या मतलब है कि स-, अ, हमारे बजट का वो पार्ट जो कि सरकार को कहाँ से मनी रिसीव हुई है और कहाँ पर सरकार स्पेंड करने वाली है, जैसे कि इनकम टैक्स वगैरह या रेगुलर जो सोर्सेज है वहां से जो पैसा आ रहा है वो सब आपके रेवेन्यू बजट का पार्ट होता है। कैपिटल बजट क्या होता है कि आने वाले समय में सरकार के असेट क्या है, असेट से फायदा क्या हो रहा है, सरकार आने वाले समय में कौन-कौन से इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे आपने देखा है रोड बनाते हैं, ब्रिज बनाते हैं, वो सरकार का कैपिटल एक्सपेंडिचर या कैपिटल बजट का पार्ट होता है। क्लियर? तो बजट जनरली दो पार्ट्स में दिया जाता है, एक बजट, अ, रेवेन्यू बजट होता है और एक कैपिटल बजट होता है। जब फाइनल बजट आएगा तब इस, अ, सब टर्म को हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम सीधे आते हैं highlights पे। ठीक है, हमारे इंटरिम बजट के क्या highlights रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे निर्मला सीतारमन जी आती है और बजट पेश करती हैं। ज्यादा बड़ी स्पीच नहीं रही है, लगभग एक घंटे की स्पीच रही है निर्मला सीतारमन जी की। ठीक है, इन्होंने सबसे पहले कहा कि जब हमारी सरकार आई थी 2014 में, तब हमारा डेवलपमेंट का एक मंत्र था और हमारा मंत्र था सबका साथ सबका विकास, सब लोग साथ आएंगे, सबका मिलके विकास होगा। लेकिन आज अगर हम बात करें, जब हम सेकेंड इलेक्शन जीत जाते हैं तो हमारा मंत्र चेंज हो जाता है और हमारा सेकेंड टर्म के लिए जो मंत्र होता है वो है सबका साथ सबका विकास एंड सबका विश्वास। हर एक घर तक विकास पहुंचना चाहिए और सब लोगों का विकास होना चाहिए, चाहे वो रूरल एरिया हो अर्बन एरिया हो, ये इनका कहना है। तभी, तभी हम डेवलप्ड इंडिया बन पाएंगे और हमारा टारगेट है कि हम 2047 तक डेवलप्ड इंडिया बन जाएंगे। और यहाँ पर एक और बात की गई है कि ऐसा हम तभी अचीव कर सकते हैं जब सबका प्रयास भी हो, क्योंकि पैंडेमिक के समय भी अगर हम अपने ग्रोथ कर पाए हैं तो उसका रीजन यही है कि सबका प्रयास रहा है और अंडर द आत्मनिर्भर भारत सभी के प्रयास से हमारी इकोनॉमी ग्रोथ अच्छी रहने वाली है, ये बात यहाँ पे कही है। तो अपने मंत्रा के बारे में कि डेवलपमेंट का मंत्र क्या रहा है, जब हमारी सरकार बनी थी, जब सेकेंड टर्म के लिए हमारी सरकार बनी थी तो हमारे मंत्र क्या थे, ये बात यहाँ पे कही गई है। ठीक है, अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा कहा गया था कि हमारे देश में हमें चार मेजर कास्ट पे फोकस करने की जरूरत है। अब यहाँ पे जो कास्ट की बात हुई है वो ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र की बात नहीं हुई है। यहाँ पर according to the prime minister हमारे देश में फोर मेजर कास्ट है, उनका डेवलपमेंट होना जरूरी है। और वो कास्ट कौन सी है? पहले है गरीब, दूसरी है महिलाएं, तीसरे है युवा और चौथे हैं अन्नदाता। फार्मर्स के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया गया है बजट में वो अन्नदाता है। बार बार जैसे कि हम पीएम किसान निधि सम्मान निधि के बारे में बात करते हैं तो वहां भी टर्म जो इस्तेमाल किया गया है वो अन्नदाता शब्द का इस्तेमाल किया गया है। तो अगर हमें कंट्री का ओवरऑल प्रोग्रेस करना है, डेवलपमेंट करना है, तो हमें इन चार मेजर कास्ट के डेवलपमेंट पे ध्यान देना चाहिए। वो चार मेजर कास्ट कौन सी है? पुअर, वीमेन, युवा एंड फार्मर्स। ये बात यहाँ पर मेंशन की गई। ठीक है, अब हाउसिंग की बात हम एक एक करके सारे सेगमेंट देखेंगे कि हाउसिंग सेक्टर में क्या हुआ, एग्रीकल्चर में क्या हुआ, रिन्यूएबल एनर्जी में क्या हुआ, एक एक करके सब डिस्कस करेंगे। सबसे पहले घरों की बात करते हैं, क्योंकि बजट तो आप घर में बैठ के ही देख रहे हो ना, तो सबसे पहले घर की बात है। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि हम बहुत जल्दी एक स्कीम को लॉन्च करेंगे। इसमें जो मिडिल क्लास है, जो डिजर्विंग मिडिल क्लास है और जो रेंटेड हाउस में रहते हैं या स्लम एरिया में रहते हैं या चॉल्स में रहते हैं, वो अपने खुद के घर को परचेस कर सके या खुद के घर को रेडी कर सके, ओन हाउस को बिल्ड कर सके, तो उनके लिए एक स्कीम हम बहुत जल्दी लेकर आएंगे। गवर्नमेंट का ऐसा प्लान है। फिर गवर्नमेंट ने कहा है कि अभी हमने कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना लॉन्च की, मतलब आपकी रूफ टॉप सोलराइजेशन स्कीम, जिसमें हम एक करोड़ घरों के ऊपर सोलर, सोलर पैनल लगाएंगे एक करोड़ घरों के ऊपर, जिससे वो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करें। उस इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल वो अपने घर में भी करेंगे और जो सरप्लस अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बचेगी उसको वो सेल आउट कर सकते हैं, बेच सकते हैं, जिससे पुअर फैमिली को एक इनकम का सोर्स भी आएगा और उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी पे उनके ऊपर जो बर्डन पड़ रहा है वो बर्डन भी रिड्यूस होगा। तो यहाँ पर रूफ टॉप के बारे में बात की गई है कि एक करोड़ घरों में हमने ये फैसिलिटी अवेलेबल कराई है और three hundred unit free electricity every month provide की जाएगी। अगली बात यहाँ पे पीएम आवास योजना ग्रामीण की की गई। पीएम आवास योजना ग्रामीण के अंदर बोला है आने वाले समय में, आने वाले नेक्स्ट फाइव इयर्स में हम दो करोड़ घरों को और तैयार करेंगे। So two crore more houses will be taken up in the next five year. आने वाले पांच सालों में हम पीएम आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत दो करोड़ नए घरों का निर्माण करेंगे। अब ये स्कीम यहाँ पर इस्तेमाल हो गई, तो ये एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है अब कि पीएम आवास योजना ग्रामीण को कब लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे देखिए मैंने नोट लिखा है कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को फर्स्ट अप्रैल 2016 से लॉन्च किया गया था। एक्चुअली ये एक रिकंस्ट्रक्शन है, एक रीडेवलपमेंट है इंदिरा आवास योजना का। इसकी nodal ministry ministry of rural development है। ये एक्स्ट्रा आप लोगों के लिए पॉइंट हो गया जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हेल्थ।
अब यहाँ पे निर्मला सीतारमन जी के द्वारा कहा गया है कि हमारे देश में, इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड में जो सर्वाइकल कैंसर की प्रॉब्लम है गर्ल्स में, वो इंक्रीज हो रही है। तो हम यहाँ पे एक प्रोग्राम रन करेंगे, तो 9 से लेकर 14 इयर्स तक की जो भी गर्ल्स हैं उनको हम वैक्सीनेशन प्रोवाइड करेंगे, prevention of the cervical cancer. बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये हमारे देश में। नेक्स्ट है, हमारे देश में गवर्नमेंट प्लान कर रही है to set up more medical colleges. तो हमारे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल इंफ्रास्ट्रक्चर या डिपार्टमेंट है उनकी मदद से हम नए मेडिकल कॉलेजेस को सेटअप करेंगे, ये बात यहाँ पे कही है। इसके अलावा सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0, तो हमारे जो आंगनवाड़ी सेंटर है हम उनको भी अपग्रेड करेंगे आने वाले समय में, ठीक है। अभी सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0 क्या है, तो अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब हमारा 15 फाइनेंस कमीशन था, मतलब अभी भी उनकी रिकमेंडेशन मानी जा रही है, तो 15 फाइनेंस कमीशन के पीरियड में 2021-22 से 25-26 के लिए सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0 को लॉन्च किया गया था और इसकी nodal agency ministry of women and child development देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसमें जो आंगनवाड़ी केंद्र है उनको अपग्रेड करने का काम किया जाएगा। नेक्स्ट है आयुष्मान भारत स्कीम के एक्सटेंशन की बात की गई है। Extension of health care cover under the Ayushman Bharat scheme to all ASHA workers, Anganwadi workers and helpers. तो यहाँ पर जो आयुष्मान भारत स्कीम है उसको हमने एक्सटेंड किया है और अब ये आशा वर्कर्स को, आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर को भी कवर करती है। तो आयुष्मान भारत स्कीम को कब लॉन्च किया गया था, तो देखेंगे आप, लॉन्च ऑफ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने रांची से लॉन्च किया था झारखंड में ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर 2018 में, ठीक है। नेक्स्ट है, इन्होंने कहा है कि जो हमारा मिशन इंद्रधनुष चलता है उसके अंदर हम वैक्सीनेशन प्रोग्राम को रन करते हैं। तो वैक्सीनेशन प्रोग्राम के लिए हमने एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया है जिसका नाम है यूविन प्लेटफॉर्म। इस प्लेटफॉर्म से जो वैक्सीनेशन प्रोसेस है वो फास्ट अप होगा और एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, जिससे यूजर को या पेरेंट्स को भी इंफॉर्मेशन होगी कितनी वैक्सीनेशन लेनी है, कितने डोजेज हो गए हैं, कितने डोजेज बाकी हैं अंडर द मिशन इंद्रधनुष। ये बात यहाँ पे यूविन पोर्टल की चर्चा बजट में की गई है। तो आइए बात करते हैं मिशन इंद्रधनुष। इसे ministry of health and family welfare ने लॉन्च किया था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर में 2014, 2014 की स्कीम है, ठीक है। वैक्सीनेशन प्रोग्राम इसमें रन होता है बच्चों के लिए। नेक्स्ट है बजट का एस्टिमेशन 24-25 के लिए, क्योंकि अभी तो interim budget है लेकिन फिर भी इन्होंने कहा है कि आने वाले अभी समय में क्या एस्टिमेशन रहने वाला है। तो सबसे पहले बात की गई है फिस्कल डिफिसिट, मतलब सरकार का राजकोषीय घाटा, सरकार को कितना घाटा लगने वाला है, चूना लगने वाला है, वो बात कर लेते हैं। तो फिस्कल डिफिसिट इन द 2024-25 एस्टिमेट किया गया है 5.1% ऑफ द जीडीपी। राजकोषीय घाटा फाइनेंशियल ईयर 24-25 में कितना रहेगा, 5.1% ऑफ द जीडीपी रहेगा, ठीक है। इसके अलावा सरकार ने कहा है कि जो हम फ्री लोन कैपिटल एक्सपेंडिचर, मतलब अगर राज्य सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना चाहती है, राज्य सरकार अपने राज्यों में ब्रिज बनाना है, हॉस्पिटल बनाना है, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है, तो उसके लिए हम सरकार को लोन देते हैं, वो भी फ्री ऑफ, मतलब फ्री ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो 50 year interest free loan capital expenditure जो है वो सरकार, स्टेट गवर्नमेंट को कंटिन्यूअसली देगी, जिसके लिए इन्होंने टोटल बजट रखा है 1.3 लाख करोड़। ठीक है, नेक्स्ट है total receipt other than borrowing and the total expenditure. तो टोटल रिसिप्ट जितना सरकार को रेवेन्यू हुआ है बोरोइंग के अलावा, बोरोइंग को मतलब जो सरकार ने उधार वगैरह लिया है बैंक से, उसके ऊपर चर्चा नहीं हो रही है। नॉर्मल जो टैक्स वगैरह होते हैं और अलग सोर्सेज जो हैं गवर्नमेंट के, वहां से जो सरकार को टोटल रिसिप्ट और इनकम हुआ है वो कितना बताया जा रहा है कि एस्टिमेट है कि आने वाले समय में, मतलब नेक्स्ट ईयर की बात हो रही है, 30.80 लाख करोड़ हमारा रेवेन्यू होगा। और कितना हम एक्सपेंडिचर करेंगे, हमारा एस्टिमेशन है कि आने वाले समय में हम 47.66 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे, मतलब एक्सपेंडिचर करेंगे, खर्चा करेंगे। तो इतना हमें इनकम होगा, इतना हम खर्चा करेंगे आने वाले फाइनेंशियल ईयर में। तो ऑब्वियस सी बात है घाटा तो हो गई, कितना है 5.1% ऑफ द जीडीपी है। ठीक है, टैक्स की बात करते हैं तो जो टोटल टैक्स हमको नेक्स्ट ईयर मिलेगा, तो टैक्स रिसिप्ट जो है वो 26.02 लाख करोड़ होगी, 26.02 लाख करोड़ हमको टैक्स रिसिप्ट होगी 2024-25 में। चलो ये तो आने वाला फ्यूचर हो गया भाई, अब प्रेजेंट भी बता दो इस साल की क्या स्थिति रही। तो आइए यहाँ पे 23-24 की बातें करते हैं, इस साल क्या डेटा रहेगा हमारा। ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने अपने डेटा को रिवाइज किया है। क्या रिवाइज किया है? पहली चीज उन्होंने कही कि हमारा जो एस्टिमेटेड, अ, फिस्कल डिफिसिट रहेगा इन प्रेजेंट एफ वाई, मतलब प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर में, वो 5.8% ऑफ द जीडीपी रहेगा, जबकि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में हमारा फिस्कल डिफिसिट 5.1 रहेगा, जैसा कि अभी हमने देखा। ठीक है, नेक्स्ट बात की है रेवेन्यू रिसिप्ट, तो रेवेन्यू रिसिप्ट 30.03 लाख करोड़ रहेगा, ऐसा हमको एस्टिमेट किया है। ठीक है, एक्सपेंडिचर की बात की गई है, हमारा खर्चा 44.90 लाख करोड़ रहेगा। ठीक है, इसके अलावा revise estimate of the total receipt other than the borrowing, तो टोटल रिसिप्ट हमें बोरोइंग के अलावा कितनी रहेगी, 27.56 लाख करोड़ रहेगी। टैक्स कितना हमने रिसीव करेंगे इस साल, तो हम 23.24 लाख करोड़ टैक्स को रिसीव करेंगे। मेरी बात समझिए, बात सिर्फ इतनी सी है, देखो समराइज कर देते हैं। यहाँ पर बजट में क्या होता है, अभी जो आपका फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, मतलब 23-25, इस 23-25 इस फाइनेंशियल ईयर में आपको कितना इनकम हुआ, जिसको आपने रेवेन्यू, रेवेन्यू आप शब्द इस्तेमाल कर रहे हो, आप कितना खर्चा करोगे, आपका एक्सपेंडिचर कितना होगा। तो अब जब इनकम हो गई, खर्चा हो गया, तो आपको कुछ ना कुछ लॉसेज होंगे, घाटा, जिसको आपने फिजिकल डिफिसिट कहा है। इसके अलावा आपने टैक्स कितना रिसीव किया है, तो ये बात बताई गई है। वैसे ही आने वाला जो एफ वाई है 24-25, उसमें क्या-क्या कहानी रहने वाली है, तो ये बात कही गई है, समझ में आया? तो यहाँ पर 23-24 के लिए कहा है कि फिस्कल डिफिसिट 5.8% ऑफ द जीडीपी रहेगा और इसके लिए कहा है कि हमारा फिस्कल डिफिसिट 5.1% ऑफ द जीडीपी रहेगा। ठीक है, यहाँ पे मेंशन कर दिया है। डन। हमारा टारगेट क्या है? तो हमारा टारगेट है कि हम एफ वाई ट्वेंटी सिक्स तक अपना जो डिफिसिट है, अपना जो घाटा है, वो बिलो 4.5 कर लें। अभी हमारा घाटा क्या है? 5.8 है। फिर हमारा नेक्स्ट ईयर घाटा क्या है? 5.1% है। हम चाहते हैं कि फाइनेंशियल ईयर 26 तक हमारा जो घाटा है वो फाइव पॉइंट फोर पर, फोर पॉइंट फाइव परसेंट से नीचे चला जाए, ऐसा सरकार का टारगेट है। अब देखते हैं टैक्सेशन की बात करते हैं तो इन्होंने कहा है कि 2014 से अभी तक हमारे जो फिलर्स हैं, जिन जो टैक्स पे करते हैं, उनकी संख्या बढ़ी है, लगभग 2.4 टाइम्स लोगों ने टैक्स भरना शुरू किया है और डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन ट्रिपल हो गया है 2014 के कंपैरिजन में। यहाँ पे प्रोजेक्ट किया गया है कि जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर होगा उसमें हमें जो टोटल टैक्स रिसिप्ट, मतलब टोटल जो टैक्स रिसीव होगा वो 26.02 लाख करोड़ रुपए होगा। बात समझ में आई? ये आपका कंपाइलेशन हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट है, तो यहाँ पर बोला गया है कि अभी तो कुछ भी नया टैक्स इंक्लूड वगैरह नहीं हुआ है, टैक्स जो स्लेब है उसमें भी कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, और कहा है अगर आपकी एनुअल इनकम 7 लाख रुपए तक है तो आप न्यू टैक्स रिजीम में आते हो तो आपको कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है। यहाँ तक की तो कहानी ठीक है। और क्या बातें की गई है, इन्होंने कहा है कि जो एवरेज प्रोसेसिंग टाइम है टैक्स को रिटर्न करने का, पहले वो 93 डेज था। Average processing time of the return has been reduced from the 93 days in the year 2013-14। 2013-14 में ये जो टैक्स रिटर्न करने का प्रोसेसिंग डे था वो 93 डे था, इसको हमने रिड्यूस करके 10 डेज कर दिया है। हमने क्या कर दिया, इसको 10 दिन कर दिया है। ठीक है, इसके अलावा जो कॉर्पोरेट टैक्स है उसके रेट को भी हमने रिड्यूस कर दिया है, 30% था, इसको घटाकर 22% कॉर्पोरेट टैक्स कर दिए हैं। और जो नई कंपनी फॉर्म हो रही है उनके लिए तो और कम कर दिया है 15%, ये बात कही गई। चलिए अब यहाँ पर एक और बात कही गई है, जैसे कि कोई नया बिजनेस खोलता है, कोई व्यक्ति नया बिजनेस लेकर आया मार्केट में, तो अब नया बिजनेस है तो धीरे-धीरे ही प्रॉफिट कमाएगा। तो ऐसे नए बिजनेस जिनका टर्नओवर 2 करोड़ से कम है, तो ऐसे बिजनेसेस को अपनी अकाउंट या बैलेंस शीट तैयार करने की जरूरत नहीं है, आप तो टोटल प्रॉफिट का लगभग 8% हमको टैक्स दे दो, सिंपल सी बात है। ऐसी बातें की गई थी। इस लिमिट को बढ़ाकर 3 करोड़ कर दिया, पहले 2 करोड़ था, इसको बढ़ाकर 3 करोड़ कर दिया है। तो यहाँ पर लिखा है presumptive taxation for the retail businessman was increased from the 2 crore to 3 crore, और बिजनेस प्रोफेशनल के लिए यहाँ पर ये लिमिट 50 लाख से बढ़ाकर 75 लाख रुपए कर दी है। ठीक है, डन। नेक्स्ट है एफडीआई। तो यहाँ पर बताया गया है कि 2013-14 के कंपैरिजन में आज आप देखेंगे, मतलब, अ, 2005 से 2014 के कंपैरिजन में अगर हम 2014-23 की बात करते हैं तो एफडीआई बहुत अधिक संख्या में आया है। एफडीआई क्या होता है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। जब कोई फॉरेनर हमारे देश की कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं तो उसे हम एफडीआई कहते हैं इन सिंपल वर्ड्स। तो एफडीआई इनफ्लो जो है 2014 से 2023 के बीच में 596 बिलियन डॉलर का हमारे देश में रहा, इसलिए इसे गोल्डन एरा नाम दे दिया गया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, दे दो। पॉपुलेशन ग्रोथ एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है, गवर्नमेंट ने भी एक्सेप्ट किया है और कहा है हम इसके लिए एक हाई पावर कमेटी का फॉर्मेशन करेंगे कि किस तरीके से हमको इस चैलेंज से उभरना है, मतलब इस टास्क को हमें कवर करना है। ठीक है, नेक्स्ट है एनवायरनमेंट एंड ग्रीन एनर्जी। अब देखिएगा सरकार का तो अपना टारगेट है कि हमें नेट कार्बन एमिशन जीरो करना है 2070 तक, तो ऑब्वियस सी बात है हमें रिन्यूएबल सेक्टर पे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। तो क्या बातें की गई यहाँ पे? पहली बात तो की गई कि हम जो विंड एनर्जी है, विंड एनर्जी सेटअप करने के लिए, विंड एनर्जी पोटेंशियल के लिए हम basically viability gap funding provide करेंगे। मतलब एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है सरकार का, एक वन टाइम ग्रांट देती है सरकार ऐसे स्टार्टअप के लिए जो कि विंड सेक्टर में काम करेंगे, उनके लिए फंड देने की बात की है। ठीक है, फिर गोल, अ, कोल गैसिफिकेशन प्लांट्स की बात की गई है कि हम कोल गैसिफिकेशन प्लांट लगाएंगे और उससे हम एलएनजी गैस बनाएंगे जिनकी कैपेसिटी 100 मैट्रिक टन होगी, अ, अप टू द 2030। ठीक है, इसके अलावा अगर आप बायोगैस बना रहे हैं, बायोगैस प्लांट है, तो आपको मशीनरी की ज़रूरत होगी। तो इन मशीनरी को प्रोक्योर करने के लिए हम आपको फाइनेंशियल असिस्टेंट भी प्रोवाइड करेंगे कि आओ बेटा बायोगैस प्लांट लगाओ, जो मशीनरी आ रही है उसके लिए पैसा हमसे लो। ठीक है, नेक्स्ट बात की गई है, बोला है कि फेज्ड मैनर में ये मैंडेट किया गया है कि blending of compressed biogas in the compressed natural gas. यहाँ पे जो बायोगैस है उसको नेचुरल गैस में कन्वर्ट करके जो आपके पाइपलाइंस होती हैं, पाइपलाइन के जरिए घरों तक भेजा जाएगा, ये टारगेट है और धीरे-धीरे सारे लोगों को ऐसा करना पड़ेगा, मैंडेट है। तो phased mandatory blending of compressed biogas in the compressed natural gas for transport and piped natural gas for the domestic purpose will be mandated, ये बात यहाँ पर बोली गई है। ठीक है, नेक्स्ट है ईवी। तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल एक अपने आप में इकोसिस्टम हमें तैयार करना है। तो ईवी तभी लोग खरीदेंगे, जैसे कि आज हर थोड़ी दूर पे आपको पेट्रोल पंप मिलते हैं, वैसे ही अगर हर थोड़ी दूर पे आपको इलेक्ट्रिकल चार्जिंग स्टेशन मिलेंगे तभी आप ईवी को खरीदोगे, वरना क्यों खरीदोगे? बंद हो गया, डिस्चार्ज हो गया तो रख के जाना पड़ेगा कहीं टिका के। तो यहाँ पे बोला है कि बिल्कुल हम चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करेंगे और हम ईवी को मैन्युफैक्चरिंग को भी सपोर्ट करेंगे, जिससे हम नेट कार्बन एमिशन को जीरो कर पाए 2070 तक।
यहाँ पे बोला है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में, पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क में हम ई बसेस को, ग्रीन, अ, ई बसेस जो हैं उनको एडॉप्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात क्या कही गई है, for promoting green growth a new scheme of bio manufacturing and bio foundry will be launch. तो यहाँ पर हम ग्रीन ग्रोथ करने के लिए, मतलब ग्रीन एनर्जी को सपोर्ट करने के लिए हम bio manufacturing and bio foundry को जल्दी ही लॉन्च करेंगे। एंड ब्लू इकोनॉमी पे जोर दिया गया है, ब्लू इकोनॉमी पे जो, जोर दिया गया है जिससे जो कोस्टल एक्वाकल्चर है या हमारे जो फिशरी, फिशरमैन्स हैं उनकी भी इनकम को इंक्रीज किया जा सके और हमारा जो बर्डन है हमारे नेचुरल, अ, रिसोर्सेज पे उनको हम कर सक-, कम कर सकें और अपना जो फिशरी सेक्टर है उसमें एक्सपोर्ट को हमें इंक्रीज करना है। तो ब्लू इकोनॉमी पे हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, तो ब्लू इकोनॉमी का जिक्र यहाँ पे किया गया है। अब आता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। भाई यहाँ तो बहुत बड़ी बात कही दी गई है कि outlet for the next year is being increase by the 11.1%। Infrastructure development मतलब रोड के लिए, सिविल एविएशन के लिए आपके ब्रिज बनाना है, तो आपके इन सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने के लिए हम जो फंड है वो 11.1% इंक्रीज कर रहे हैं। और कितना हो जाएगा ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है टू eleven lakh eleven thousand one hundred and eleven crore rupees, ठीक है। ये बजट आपको है जो कि टोटल 3.4% है हमारी जीडीपी का इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे 3 major economic railway corridor programme की बात की गई है कि हम 3 रेलवे कॉरिडोर बनाएंगे, energy, mineral and cement corridor, port connectivity corridor and high traffic density corridor. इन तीनों कॉरिडोर को तैयार किया जाएगा, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा ये सारे काम कौन करेगा, ये सब अंडर द पीएम गति शक्ति होंगे। पीएम गति शक्ति के अंदर इन तीनों कॉरिडोर को जल्दी ही तैयार किया जाएगा। इसके अलावा बोला है कि हम 40,000 जो नॉर्मल रेल बोगीज हैं उनको कन्वर्ट करेंगे वंदे भारत स्टैंडर्ड के हिसाब से, अ, टू इन्हांस सेफ्टी मेजर्स और पैसेंजर की सुविधा के लिए। अब एविएशन सेक्टर भी लगातार ग्रोथ कर रहा है और नंबर ऑफ एयरपोर्ट हमारे कंट्री में डबल हो चुके हैं टू 149। पास्ट 10 ईयर में नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स जो है वो डबल हो गए हैं, ये बात कही है। एविएशन सेक्टर ग्रोथ कर रहा है। अब यूथ के लिए क्या बात की गई है, तो इन्होंने कहा कि हमने अपने देश में स्किल इंडिया मिशन को लॉन्च किया था। स्किल इंडिया मिशन को हमने लॉन्च किया था फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 2015 में, जिसमें यूथ को स्किल अप किया जाता है और ट्रेनिंग दी जाती है जिससे उनको रोजगार मिल सके। तो इससे लगभग 1.4 करोड़ यूथ को ट्रेनिंग दी, दी जा चुकी है, ठीक है, कोई बात नहीं। नेक्स्ट बात बोला है पीएम मुद्रा योजना। पीएम मुद्रा योजना में बेसिकली जो, जो लोग अपना स्टार्टअप करना चाहते हैं उनको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है अंडर द पीएम मुद्रा योजना। इसमें भी हमने लगभग 43 करोड़ यूथ को लोन सैंक्शन किया है उनके स्टार्टअप के लिए, ठीक है। फिर बोला है कि पीएम श्री के लिए भी बजट हमने इंक्रीज कर दिया है। पीएम श्री जो प्रधानमंत्री राइजिंग स्कूल है उसके लिए भी हमने बजट इंक्रीज कर दिया है। आप देख सकते हैं 23-24 में 4000 करोड़ था, 24-25 के लिए 6050 करोड़ रुपी होगा।
ठीक है, तो यहाँ पर मैंने दो स्कीम की बात की है। एक तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है, इसको लॉन्च किया गया था 8 अप्रैल 2015 में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा। इसका मकसद क्या था, जो कि स्मॉल बिजनेसेस हैं, एंटरप्राइजेस हैं, उनको, अ, 10 लाख रुपए तक का loan, up to 10 lakh rupees तक का लोन प्रोवाइड करना अपने स्टार्टअप के लिए। वैसे मैंने यहाँ पे पीएम श्री की बात की गई थी, तो पीएम श्री स्कीम जिसको हम, अ, PM school for rising India कहते हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्पॉन्सर स्कीम है। ठीक है, 5 सालों के लिए इसको लॉन्च किया गया था, 5 सालों के लिए इसे लॉन्च किया गया था। आप देखेंगे टोटल प्रोजेक्ट की कॉस्ट है 27360 करोड़, 27,360 करोड़ रुपीज है, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का शेयर 18,128 है। 5 सालों के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया था 22, 23 से 26, 27 के लिए। इसके अलावा एक नई स्कीम को लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है गवर्नमेंट, किसके लिए? Deep tech technology research work in the defence sector. Defence sector, क्योंकि आत्मनिर्भर भारत में हमें काम करना है। ठीक है, अब बहुत सारे ऐसे यूथ होते हैं जो कि टेक में काफ़ी इंटरेस्टेड होते हैं, तो ऐसे यूथ के लिए एक कॉर्पस मनी फंड बनाया जाएगा। A corpus of rupee 1 lakh crore rupees will be set up with a 50 year interest free loan. 50 साल के लिए इंटरेस्ट फ्री लोन इस फंड से दिया जाएगा जो रिसर्च वर्क करना चाहते हैं, जो यूथ टेक्नोलॉजी में कुछ करना चाहते हैं उनके लिए। इस पूरे बजट में एक स्लोगन का इस्तेमाल भी किया गया है। इन्होंने कहा कि जैसे कि लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था जय जवान जय किसान, वैसे ही अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा था जय जवान जय किसान जय विज्ञान, और नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कहा गया जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान। तो यहाँ पर अनुसंधान मतलब रिसर्च वर्क की बात की जा रही है, तो इसलिए हम इस फंड को सेटअप कर रहे हैं कि भाई आओ रिसर्च करो, यूथ को इनकरेज कर रहे हैं। नेक्स्ट है agriculture and related sector. Agriculture की बात करते हैं, क्या बात की गई है, तो यहाँ पर नैनो डीएपी के बारे में बात की गई है। Application of nano DAP on various crop will be expanded in all agro climatic zone. तो यहाँ पे जो नैनो डीएपी का इस्तेमाल किया जाता है उसको हम ऑल एग्रो क्लाइमेटिक जोन के लिए फर्दर एक्सपांड करेंगे। फिर इन्होंने कहा है हम आत्मनिर्भर भारत के अंदर ऑयल सीड्स में आत्मनिर्भर होना चाहते हैं, जैसे कि आपके मस्टर्ड ऑयल है, ग्राउंड नट है, सोयाबीन है, सनफ्लावर है, इसमें। नेक्स्ट जो स्कीम की बात की गई है वो है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, जिसे टेंथ ऑफ सितंबर 2020 में लॉन्च किया गया था। मकसद क्या था? ब्लू रिवोल्यूशन, ब्लू इकोनॉमी को बूस्ट करना। ठीक है, आने वाले 5 ईयर के लिए इसको लॉन्च किया गया था 2020 से 25। तो यहाँ पर कुछ मेजर्स लिए गए हैं। क्या बोला गया है, ये जो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना है इसमें हम एक कदम और आगे लेते हैं और इम्प्लीमेंटेशन कुछ नए तरीके से करेंगे। कैसा? पहली बात इन्होंने कहा है कि जो एक्वाकल्चर प्रोडक्टिविटी है उसको हमें अभी थ्री, अ, थ्री टन पर हेक्टेयर है, इसको बढ़ाकर 5 टन पर हेक्टेयर करना है। अभी जो एक्वाकल्चर की प्रोडक्टिविटी है वो एक हेक्टेयर में तीन टन होता है, अब हमें एक हेक्टेयर में उसको बढ़ाकर फाइव टन करना है। फिर एक्सपोर्ट को डबल करना है, वन, वन लाख करोड़ तक हमें अपना एक्सपोर्ट करना है, डबल करना है, ठीक है, जिससे फ्यूचर में फिफ्टी फाइव, पचपन लाख एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी हमें नियर फ्यूचर में एक्वाकल्चर सेक्टर में, फिशरी सेक्टर में जनरेट करना है। और हम फाइव इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क को भी सेटअप करेंगे। ये सारी बात इस प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंतर्गत निर्मला सीतारमन जी के द्वारा कहा गया है। अब नारी शक्ति की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है कि लगभग तिरासी लाख, लगभग तिरासी लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप जिसमें नौ करोड़ महिलाएं एसोसिएटेड है, तो इन सेल्फ हेल्प ग्रुप की मदद से सोशल इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन और एक एम्पावरमेंट आया है, एक रोजगार मिला है महिलाओं को, ठीक है। महिलाओं को अगर आप भागीदारी या इनरोलमेंट परसेंटेज देखते हैं एजुकेशन सेक्टर में तो वो भी इंक्रीज हुआ है। आप देख सकते हैं female, female labour force participation rate increase हुआ है। 2017-18 में ये 23.3% था, अब इनका पार्टिसिपेशन 37% पहुंच चुका है और लगभग 10 सालों में 28% परसेंट इंक्रीज हुआ है वीमेन इनरोलमेंट। स्कूलों में, कॉलेजेस में महिलाओं की जो भागीदारी है उनका एडमिशन 28% लास्ट 10 ईयर में इंक्रीज हुआ है, ठीक है। इसके अलावा मुद्रा योजना के अंदर लगभग 30 करोड़ वीमेन को लोन दिया गया है उनके स्टार्टअप को शुरू करने के लिए। और यहाँ पे गवर्नमेंट ने कहा है कि हमारा टारगेट है कि जो लखपति दीदी स्कीम है उसको 2 करोड़ से बढ़ाकर 3 करोड़ महिलाओं को अपने टारगेट को मतलब इंक्रीज करना है। हमें 2 करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी, दीदी नहीं बनाना, हमें 3 करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाना है, मतलब अपने टारगेट को इंक्रीज करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पे कुछ और स्कीम की चर्चा अपने इंटरिम बजट में की गई है, जैसे कि पीएम स्वनिधि स्कीम। अब इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, कोविड के समय की स्कीम है स्ट्रीट वेंडर्स के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कोविड में लॉकडाउन था, सारी दुकानें बंद हो गई थी, तो इन लोगों को घाटा हुआ, अपने बिजनेस को वापस से रिवाइव करना है तो पीएम स्वनिधि स्कीम को लॉन्च किया गया था। तो इसमें बताया गया है कि अभी तक seventy eight, 78 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को इससे फायदा मिला है और इनको अभी तक 2.3 लाख, अ, करोड़ रुपीस दिए गए हैं, ठीक है। From that total 2.3 lakh have, uh, receive credit for the third time. Next बात करते हैं, यहाँ पे सी आर और लगा देना। Ministry of housing and urban affairs ने पीएम, अ, स्वनिधि स्कीम मतलब prime minister street vendor Atmanirbhar Bharat scheme को लॉन्च किया था 1 जून 2020 में, जिससे कोविड के समय जो स्ट्रीट वेंडर है उनके बिजनेस ख-, बंद हो गए हैं, वो अपने बिजनेस को रीस्टार्ट कर सके, ठीक है, इसलिए इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट है फार्मर्स, जिनको, जिनके लिए शब्द इस्तेमाल किया है अन्नदाता। तो अन्नदाता को हर साल पिसा-, अ, पीएम किसान सम्मान योजना के अंदर डायरेक्ट फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड होता है। आपको पता है कि सम्मान निधि के अंदर 6000 रुपए इन अ ईयर दिए जाते हैं। तो अभी तक इससे लगभग 11.8 करोड़ फार्मर्स को, 11.8 करोड़ फार्मर्स को फायदा हुआ है। पीएम किसान एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जिसको ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फेब 2019 में लॉन्च किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है ई नाम के बारे में सुना होगा शायद आप लोगों ने।
ठीक है, ई नाम, ई नाम का मतलब है electronic national aggregate agriculture market, जिससे हमारी मंडियों को कनेक्ट किया हुआ है। तो इसके अंतर्गत लगभग 1361 मंडीज को कनेक्ट किया है, जिससे हमारे 1.8 करोड़ फार्मर्स को फायदा हो रहा है। अगर ई नाम की बात करते हैं तो उसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने फोर्टीन ऑफ अप्रैल 2016 में लॉन्च किया गया था, completely funded by central government. ये एक्स्ट्रा पॉइंट मैंने इसलिए लिखे है क्योंकि कोई स्कीम है जो न्यूज़ में है तो वो बिल्कुल चांसेस बनते हैं कि आने वाले एग्जाम में आपको दिखेंगी, इसलिए एक्स्ट्रा पॉइंट आप लोगों के लिए ऐड किए हैं। अब बोला है कि हमने 3000 नए आईटीआई बनाए हैं, ठीक है, 3000 हमने नए आईटीआई किए हैं। और हायर लर्निंग इंस्टीट्यूट की अगर बात करें तो सेवन आईआईटीज, सिक्सटीन, यहाँ पे देखो seven I I Ts, seven, sixteen triple I Ts, seven I I M, fifteen AIIMS और three ninety university has been setup. इतनी चीजें हमने यहाँ पर की हुई हैं। इसके अलावा इन्होंने कहा यूथ का जो पार्टिसिपेशन स्पोर्ट्स के सेक्टर में वो भी इंक्रीज हुआ है। अगर आप देखेंगे तो इन्होंने कहा कि मेडल टैली में हम एशियन गेम्स और एशियन पैरा गेम्स में हम टॉप पर रहे हैं। तो अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि एशियन गेम्स और एशियन पैरा गेम्स में मेडल टैली आपको पढ़नी पड़ेगी अपकमिंग एग्जाम के लिए, क्योंकि चर्चा कर ली गई मेडल टैली में टॉप पे है, कितने मेडल मिले ये आपका टास्क है। आप मुझे बताएँगे कमेंट सेक्शन में कि एशियन गेम्स में भारत को कितने मेडल्स मिले थे, ठीक है। नेक्स्ट बात बोला है कि 2010 में हमारी कंट्री में चेस में जो ग्रैंड मास्टर थे वो 20 थे, लेकिन आज के समय में 80 से ज़्यादा ग्रैंड मास्टर आपको देखने को मिलेंगे। तो हर एक सेक्टर में हम ग्रोथ कर रहे हैं, हमारे युवा ग्रोथ कर रहे हैं, ये बात यहाँ पर कही गई है। क्लियर है? इसके पहले तक क्या होता था, 2016 तक अगर देखोगे तो आप, अ, railway budget was presented separately, अलग से Union Budget से अलग आपको रेलवे बजट देखने को मिलता था, लेकिन 2017 से इसको मर्ज कर दिया गया विद जनरल बजट। तो आज के समय में रेलवे बजट और जनरल बजट मिक्स होके आते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स लिखे हैं या फिर कुछ की आपके, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में के, अ, आर्टिकल्स हैं जिनको आपको याद करना है, जैसे कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपको आर्टिकल 112 में दिखेगा, डिमांड फॉर ग्रांट आपको आर्टिकल 113 में दिखेगा और फाइनेंस बिल आपको आर्टिकल 110 में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ये कुछ, उम, की आर्टिकल से बजट से एसोसिएटेड है, तो आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं। आपके लिए एक और नोट है, ब्लैक बजट 1973 से 1974 का जो बजट आया था उसे ब्लैक बजट कहते हैं, क्योंकि उसे प्रेजेंट किया था why we Chavan ने, और यहाँ पर जो फिस्कल डिफिसिट था हमारा वो 550 करोड़ था, तो इसलिए उसे हमने ब्लैक बजट कहा था कि सरकार को बहुत घाटा हुआ था। क्लियर? तो I think आपको हाईलाइट क्लियर हो गए होंगे कि क्या बातें की गई हैं। आपको अब याद क्या रखना है एक बार मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहला टास्क है आप लोगों का कि देखो, सबसे पहले तो आप लोगों को ये जो सारी स्कीम मैंने चर्चा की है, ठीक है, ये जो सारी स्कीम चर्चा की है, जैसे कि आपका प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, इसको याद रखना है, फिर आपकी रूफटॉप स्कीम को याद रखना है आपको, आंगनवाड़ी सेंटर, सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण अभियान को याद रखना है, आयुष्मान भारत ठीक है, यूविन प्लेटफॉर्म किस लिए होता है। फिर ये वाला डेटा जो बजट एस्टिमेट किया गया है 24-25 के लिए और इस साल मतलब प्रेजेंट के लिए क्या एस्टिमेशन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पे समराइज किया हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर आपको याद क्या रखना पड़ेगा यहाँ पर, हाँ, कोल गैसिफिकेशन प्लांट का हमारा टारगेट कितना है कि 2030 तक हम कितना यहाँ पर, अ, कोल से गैस को कन्वर्ट करेंगे, इस बात पे आपको जोर देने की जरूरत है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर इन कॉरिडोर को याद रखना है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने कितना बजट दिया। डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए हमारा टोटल जीडीपी का कितना परसेंट अलॉट है, तो 3.4% अलॉटमेंट है। ये कॉरिडोर आपको याद रखने हैं अंडर द पीएम गति शक्ति, ठीक है। उसके बाद ये स्किल इंडिया मिशन है, पीएम श्री स्कीम है, पीएम मुद्रा स्कीम है, ई नाम है, इनको याद रखना है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसे आप याद रखेंगे, ठीक है। उसके अलावा, अ, पीएम स्वनिधि स्कीम आपको याद रखनी है, पीएम किसान सम्मान निधि आपको याद रखनी है, डन। और एशियन गेम्स और पैरा एशियन गेम्स के आपको मेडल टैली याद करनी है। ये आपका काम है, ये सारी चीजें आपको याद करनी है अपकमिंग एग्जाम के लिए, तभी आपका काम बन पाएगा। क्लियर हो पा रही है चीजें? तो ये थे हमारे कुछ highlights. बाकी हम मिलते हैं अपने करंट अफेयर्स के साथ मॉर्निंग एट एम। बाकी मिलते हैं, ओके, टेक केयर।